गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में कुषाण वंश का पतन और परवर्ती कुषाण शासकों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो करें, ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आपकी एग्जाम की अच्छे से तैयारी हो सके। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं कुषाण वंश का पतन तथा परवर्ती कुषाण शासक। कुषाण प्राचीन भारत के राजवंशों में से एक राजवंश था। कुषाण मौर्योत्तर काल में आने वाली विदेशी जनजातियों में सबसे अधिक प्रभावशाली जनजाति थी। कुछ इतिहासकार इस वंश को चीन से आए यूएझी लोगों के मूल का मानते हैं। कुषाण राजवंश में सबसे शक्तिशाली राजा कनिष्क प्रथम था। कुषाणों ने भारत में स्थापत्य कला शैली में प्रभावशाली योगदान दिया था। ठीक है, ये तो आपका कुषाणों का थोड़ा सा संक्षिप्त रूप में परिचय हुआ। अब देखिएगा, पढ़ते हैं हम। कनिष्क की मृत्यु के बाद कुषाण वंश का पतन प्रारंभ हो गया था। कनिष्क के बाद उसका उत्तराधिकारी वासिष्क गद्दी पर बैठा। यह मथुरा और समीपवर्ती क्षेत्रों में शासन करता था। इसके बाद क्रमशः हुविष्क, वासुदेव शासक हुए। योग्य उत्तराधिकारियों के अभाव में यमुना के तराई वाले भाग पर नाग लोगों ने अधिकार कर लिया था। साकेत, प्रयाग एवं मगध को गुप्त राजाओं ने अपने अधिकार में कर लिया। नवीन राजवंशों के उदय ने भी कुषाणों के विनाश में सहयोग दिया। कुषाण साम्राज्य के पतन के कारण देखिएगा। कुषाण साम्राज्य के पतन के कारणों के संबंध में विद्वानों में मतभेद है। इतना तो निश्चित है कि कुषाणों का पतन किसी कारण विशेष का परिणाम नहीं था। देखिएगा राखलदास बनर्जी क्या कहते हैं। राखलदास बनर्जी के अनुसार कुषाण सत्ता का विनाश गुप्त वंश के उदय के कारण हुआ था, परंतु यह मत निराधार है, क्योंकि समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति से पता चलता है कि उत्तरी भारत में गुप्त साम्राज्य की स्थापना के पहले ही कुषाण शासन समाप्त हो चुका था। इसी प्रकार काशी प्रसाद जायसवाल का मत है कि पंजाब तथा मध्य प्रदेश में कुषाणों का पतन भारशिव नागों के उदय के कारण हुआ। भारशिव नागों के कार्य को प्रवरसेन प्रथम के नेतृत्व में वाकाटकों का कुषाणों से कोई संबंध नहीं था। अल्तेकर का विचार है कि योद्धेयों ने कुणिंद, अर्जुनायन आदि गणराज्यों की मदद से कुषाणों को परास्त कर सतलज नदी के पार खदेड़ दिया, परंतु अल्तेकर महोदय का यह मत योद्धेयों के सिक्कों पर आधारित है। उनके सिक्कों पर जय मंत्रधार तथा योद्धे या नाम जय है मुद्रा लेख उत्कीर्ण मिलता है।
जिससे उनकी विजयों की सूचना मिलती है, परंतु हम ये नहीं कह सकते कि ये विजय उन्होंने कुषाणों के विरुद्ध ही प्राप्त की होंगी। घिरशमन महोदय ने बेगराम की खुदाई में मिले अवशेषों के विरुद्ध यह यह निष्कर्ष निकाला है कि वासुदेव के शासनकाल के अंत में सैसनियन नरेश शापूर प्रथम ने कुषाण साम्राज्य पर आक्रमण कर दिया। कुषाण पूर्णतया उखाड़ फेंके गए तथा शापूर प्रथम ने पश्चिमोत्तर प्रदेशों पर अधिकार कर लिया। वासुदेव के बाद कुषाणों का इतिहास अंधकारपूर्ण है। सिक्कों से कुछ कुषाण राजाओं के नाम ज्ञात होते हैं। उन्होंने द्वितीय शताब्दी के उत्तरार्ध से तृतीय शताब्दी के पूर्वार्ध तक शासन किया। उन्हें परवर्ती अथवा उत्तर कुषाण कहा गया। अब अपन पढ़ रहे हैं परवर्ती कुषाण शासक। उसका इतिहास अपने आप में पूर्ण तथा स्वतंत्र है। परवर्ती कुषाण शासकों के नाम निम्नलिखित हैं, देखिएगा। कनिष्क तृतीय। परवर्ती कुषाण राजाओं में सर्वप्रथम वासुदेव के बाद हमें एक तीसरे कनिष्क का पता चलता है, जिसने संभवतः 180 से 210 ईस्वी तक राज्य किया। बैक्ट्रिया, अफगानिस्तान, गंधार, सिस्तान, पंजाब आदि से उसके बहुसंख्यक सिक्के नहीं मिलते। इससे पता चलता है कि अब कुषाणों का शासन मथुरा अथवा उत्तर प्रदेश से समाप्त हो गया था। कनिष्क तृतीय के शासन के अंत तक कुषाण राज्य केवल पंजाब, कश्मीर, सिस्तान, अफगानिस्तान तथा बैक्ट्रिया तक ही सीमित रहा। कनिष्क के सिक्कों पर उसके कुछ क्षत्रपों के नामांश प्राप्त होते हैं, जैसे वास्तु, वीरू, मही आदि। ठीक है। अल्तेकर ने इन्हें वासुदेव, विरूपाक्ष तथा महेश्वर बताया है। वासुदेव सिस्तान में तथा विरूपाक्ष एवं महेश्वर क्रमशः पंजाब और अफगानिस्तान में क्षत्रप थे। क्षत्रपों के हिंदू नाम से स्पष्ट है कि इस समय तक कुषाणों के भारतीयकरण की प्रक्रिया पूर्ण हो चुकी थी। सिक्कों पर क्षत्रपों का उल्लेख उनके बढ़ते हुए प्रभाव का द्योतक है। अगला शासक है वासुदेव द्वितीय। अल्तेकर के अनुसार कनिष्क तृतीय के बाद वासुदेव सेकंड राजा हुआ। वह कनिष्क तृतीय का पुत्र तथा उत्तराधिकारी था। शिव तथा नंदी प्रकार के सिक्के जिन पर वासु नाम उत्कीर्ण है, बैक्ट्रिया तथा अफगानिस्तान से मिले हैं। इससे पता चलता है कि उसका अधिकार इसी भाग में था तथा सिस्तान और पंजाब में उसके राज्यपाल स्वतंत्र हो गए थे। उसने संभवतः 210 ईस्वी से 230 ईस्वी तक राज्य किया। वासुदेव सेकंड के समय तक कुषाण साम्राज्य के विघटन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी थी। भारत में अनेक जातियों ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। मथुरा तथा पद्मावती में नागवंशों का उदय हुआ। नागवंश के अलावा योधेय, मालव, कुणिंद आदि गणराज्यों ने भी अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी।
पश्चिमोत्तर सीमाओं पर अधिकार कर लिया था। इस प्रकार भारत के आंतरिक तथा उत्तर पश्चिमी प्रदेशों में कुषाण सत्ता का अंत हुआ। अब यह सिद्ध हो चुका था कि ससनियनों द्वारा पराजित कुषाण नरेश वासुदेव सेकंड ही था, न कि वासुदेव प्रथम। उसके सिक्के प्रथम वासुदेव से इस अर्थ से भिन्न हैं कि उन पर यूनानी का अधिक विस्तृत विकृत रूप मिलता है। मोनोग्राम भिन्न है तथा क्षत्रपों के नामांश भी अंकित हैं। ससनियनों ने वासुदेव सेकंड को परास्त कर उसके शिव तथा नंदी प्रकार के सिक्कों को ग्रहण कर लिया। इन सिक्कों को ससनियन कुषाण सिक्के कहा जाता है। इसने अग्रभाग ससनियन तथा पृष्ठ भाग परवर्ती कुषाण सिक्कों की भांति हैं। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने कुषाण वंश का पतन और परवर्ती कुषाण शासकों के बारे में बारे में अध्ययन किया। आगे भी हम आपको ऐसे ही इसी प्रकार से हिस्ट्री से संबंधित नई नई जानकारी प्रदान करते रहेंगे, तो बने रहे YouTube channel IndiaOldDays से।